मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एक जुलाई के पंचांग राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2077 मास चल रहा है आषाढ़ का, तिथि शुक्ल पक्ष की एकादशी की तिथि है, बुधवार का दिन है, नक्षत्र है विशाखा, योग है सिद्ध और करण है वाणिज्य। और अगर व्रत पर्व और त्यौहार की बात करते हैं तो आषाढ़ मास की एकादशी का पर्व आज मनाया जा रहा है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए आज का दिन आपके लिए बड़े आक्षेप, आरोप प्रत्यारोप लेकर के आएगा और गृह क्लेश की भी संभावना आपके लिए बनती है। हनुमान जी की पूजा आराधना पूरे मनोयोग से आज आपको करनी चाहिए और किसी गरीब व्यक्ति का अनादर अपमान करने से आपको बचना होगा। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार या पत्नी से चले आ रहे पुराने विवादों का आज आपको समाधान मिल सकता है। भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना करें, उत्साह में कमी ना आने दें। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए, व्यापारियों के लिए यह समय ठीक ठाक कहा जा सकता है। आपकी आर्थिक स्थिति पहले से थोड़ी बेहतर हो सकती है। ओम गोपालाय उत्तर ध्वजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और धन का व्यय करने से आप बचें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए यह समय भूमि संबंधी कामों के लिए या प्रॉपर्टी से संबंधित काम के लिए कुछ अच्छे लक्षण दिखाता है। इस समय प्रॉपर्टी के कामों में अगर आप थोड़ी सी रुचि दिखाएं तो आपको उसमें बड़ा फायदा मिल सकता है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए भगवान श्री कृष्ण की पूजा आराधना आपके लिए कल्याणकारी होने वाली है और साथ ही साथ चावल उबाल करके थोड़ा सा देसी घी मिला करके कुछ मीठा उसमें डालें, चीनी वगैरह या शक, गुड़ वगैरह मिला करके किसी खुले स्थान पे पशु पक्षियों के लिए रखें। आपका ये समय बहुत ही बहुमूल्य है, इसे व्यर्थ में आप न गंवाएं। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए आज की परिस्थिति आपके लिए पिता से कुछ विरोध और वाहन से कुछ दुर्घटना को दर्शाती है, तो दोनों मामलों में आज आपको सावधानी रखनी होगी। गाय को रोटी पर सरसों का तेल या देसी घी लगा करके एक टुकड़ा गुड़ के साथ अपने हाथों से खिला करके निकलिए। साथ ही साथ भगवान विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए और ज्यादा उत्सुकता अपने काम में आपको दिखाने से बचना चाहिए। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए काम को नजरअंदाज करने पर आपकी समस्या बढ़ जाएगी। आज की तिथि में आप अगर कोई नया काम करना चाहते हैं तो उसको कुछ समय के लिए आपको टालना चाहिए। यह समय बहुत उचित, बहुत उपयुक्त नहीं दिखाई देता। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए शनि भार्या स्त्रोत का पाठ करें और खराब स्वास्थ्य को आप नजरअंदाज बिल्कुल न करें। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आर्थिक साधन के लिए किसी की मदद आपको लेनी पड़ सकती है। आजीविका के क्षेत्र में या बाहर के व्यावसायिक क्षेत्र में आपके रिश्ते आज थोड़ा सा सुधर सकते हैं और उन रिश्तों के माध्यम से आपको बड़ी सफलता, बड़ी सहायता मिल जाए, ऐसे लक्षण आपके लिए बनते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए राम रक्षा स्त्रोत का पाठ करना चाहिए और कार्य की रुकावट से आप मन को दुखी बिल्कुल भी मत करिए।
वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए दाम्पत्य जीवन सुखमय होगा। मित्रों और अपने साथी के साथ आज आप कहीं जो है भविष्य में घूमने फिरने का कोई प्लान बना सकते हैं। कोई पुराना रोग भी आज आपको उभर करके परेशानी दे सकता है। गाय और पक्षियों को उबले चावल खिलाएं, साथ ही साथ भगवान गणेश की पूजा आराधना करें और निवेश के लिए जल्दीबाजी आप मत दिखाइए। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए आपका पराक्रम बढ़ने के कारण आप अपने कार्यक्षेत्र में सब काम आस, आज आसानी से कर पाएंगे। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए सुंदरकांड का पाठ करना आपके लिए कल्याणकारी होगा और कार्य में अगर कोई अवरोध आता है तो उससे मन को निराश आप बिल्कुल न करें। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए कुछ मानसिक चिंताएं आपके ऊपर प्रभावी रह सकती हैं, हावी रह सकती हैं। आजीविका के क्षेत्र को लेकर के थोड़ा आप परेशान और चिंतित हों, ऐसे लक्षण दिखते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए लाल चंदन का तिलक आपको शिवलिंग पर लगाना चाहिए और उसके साथ साथ अपने मस्तक पर लाल चंदन का तिलक धारण करके हनुमान चालीसा, बजरंग बाण का पाठ करेंगे तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा और किसी भी व्यक्ति के बारे में पहले से कोई धारणा बनाने से आप बचिए। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए पर, आ, किसी परिवार के पुराने मामले में वाद विवाद जो चल रहा था उसमें आपको निर्णायक की भूमिका या पंच की भूमिका सुलझाने के लिए एक महत्वपूर्ण व्यक्ति की भूमिका दी जा सकती है, तो बहुत सोच समझ करके आपको अपना निर्णय देना चाहिए। हनुमान मंदिर में आज बूंदी का भोग लगा करके भगवान हनुमान को आ, मीठी बूंदी का भोग लगा करके उसका वितरण अगर आप करते हैं तो आपको फायदा आपके कार्य क्षेत्र में बहुत अच्छा मिलेगा और रुपए पैसे के लेन देन में आपको बहुत सचेत रहना होगा। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए अचानक धन प्राप्ति के योग बनेंगे। दिन आज आपके लिए शुभता को दर्शाता है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए हनुमानाष्टक का तीन पाठ करना आपके लिए बहुत ही कल्याणकारी रहने वाला है। मन की चंचलता को आपको नियंत्रित रखना होगा। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं धन लाभ कराने वाला दीपक का एक बहुत ही चमत्कारी प्रयोग। आइए बहुत ध्यान से सुनते हैं कि इसका क्या प्रयोग करके आप अपने जीवन में हर प्रकार की समस्या और बाधा से मुक्ति पा करके आर्थिक लाभ और धन लाभ को आप ग्रहण कर सकते हैं। शास्त्रों में देवी देवताओं की पूजा में दीपक जलाना अनिवार्य बताया गया है, क्योंकि दीपक के प्रकाश के रूप में ईश्वर वहां मौजूद होते हैं और आपकी जो पूजा पाठ आराधना होती है उसको स्वीकार करते हैं। दीपक से आरती करने में ईश्वर का गुणगान किया जाता है और उनसे पापों के लिए क्षमा मांगी जाती है। ज्योतिष शास्त्र में नित्य प्रति दीपक जला करके पूजा आराधना करने का विशेष महत्व बताया गया है। और आज उसके साथ साथ मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहा हूं जिनको करने से आप अपना भाग्य चमका सकते हैं और दुर्भाग्य से मुक्ति पा सकते हैं। इन उपायों से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है, सुख शांति बढ़ती है। तो इन उपायों को करके आपको भी फायदा अवश्य लेना चाहिए।
ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अनजान भय, अनजाने डर और शत्रुओं से रक्षा के लिए आपको हर सोमवार और शनिवार को भैरव मंदिर में सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से आपके हर प्रकार के डर और भय जो हैं वो दूर होते हैं और आसपास आपके जो है सुरक्षा का एक कवच बनता है भगवान भैरव की कृपा से, हनुमान जी की कृपा से। मान सम्मान में वृद्धि के लिए दीपक का उपाय जो मैं बताने जा रहा हूं अब वो आपके लिए बहुत ही लाभकारी रहने वाला है। इसके लिए आपको करना यह है कि हर दिन रोज सुबह सूर्य देवता को जल देना चाहिए, अर्घ देना चाहिए और देसी घी का एक दीपक जला करके आपको उनके समक्ष जरूर रखना चाहिए। ऐसा करने से आपके मान सम्मान में वृद्धि होती है और सूर्य देवता का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है, जिससे आपके सभी कार्य जो है वो संपन्न होते हैं और सामाजिक यश, कीर्ति, प्रतिष्ठा, पद आदि की प्राप्ति आपको अवश्य होती है। सुख समृद्धि के लिए पारिवारिक सुख समृद्धि कैसे बने ये जानना भी बहुत जरूरी है। परिवार में सुख समृद्धि बनी रहे इसके लिए आप हर रोज बाल गोपाल के सामने और खास तौर पर गुरुवार के दिन भगवान विष्णु के सामने गाय के देसी घी का दीपक आपको अवश्य जलाना चाहिए। इसके बाद 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का आपको जाप करना चाहिए। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है और सुख शांति ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। आर्थिक समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए, धन संबंधी परेशानियों को दूर करने के लिए माता लक्ष्मी के सामने सात मुखी यानी सात बातियों वाला दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से धन से संबंधित सभी प्रकार की समस्याएं दूर होती हैं और रुका हुआ धन भी आपको प्राप्त होता है। साथ ही साथ बुद्धि के लिए माता सरस्वती के सामने दो बातियों वाला दीपक आपको अवश्य जलाना चाहिए। अब जो उपाय बताने जा रहा हूं इसको करने से धन धान्य ऐश्वर्य की सुख की कमी कभी जीवन में परिवार में नहीं आती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार घर में हमेशा बरकत के लिए दीपक का यह उपाय बहुत ही शुभ माना गया है। इसके लिए आप बुधवार के दिन भगवान गणेश के सामने तीन मुख वाले देसी घी का दीपक अवश्य जलाएं। इसके बाद भगवान गणेश को दूर्वा चढ़ा करके अपनी समस्या उनके समक्ष आपको निवेदित करनी चाहिए। दूर्वा घास जो होती है वो उनको आप ओम गंगणपतये नमः बोलते जाइए। पाँच सात ग्यारह इक्कीस दूर्वा जो है वो आपको उनको चढ़ाना चाहिए और आपको उन, उसके बाद जो है अपनी जो भी समस्या जो भी परेशानी है भगवान गणेश के सामने व्यक्त करनी चाहिए। ऐसा करने से आपकी समस्याओं से आपको मुक्ति मिलती है और घर में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती, सुख ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। शनि राहु के केतु के प्रकोप से मुक्ति के लिए, राहु केतु और शनि के दोषों से मुक्ति के लिए सुबह और शाम अलसी के तेल का दीपक आपको नित्य प्रति जलाना चाहिए। ऐसा करने से कुंडली में मौजूद शनि राहु के दोषों से आपको मुक्ति मिलती है। साथ ही साथ शनिवार को शनि मंदिर में सरसों के तेल का दीपक विशेष रूप से जलाने से भी शनि के प्रकोप में मुक्ति मिलती है, उसमें काफी राहत मिलती है।
तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये दीपक का जो चमत्कारी उपाय आपको मैंने बताया ये निश्चित ही आप लोगों को पसंद आया होगा। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण। नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।